श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। 18 फरवरी 2023 शनिवार के दिन महाशिवरात्रि का व्रत रखा जाएगा और मेरी तरफ से आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान भोलेनाथ की कृपा सदैव आप सभी पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन पूजा आराधना आपको जरूर करनी है। अगर आप कहीं यात्रा में भी हैं तब भी आप मानसिक रूप से भगवान शिव की पूजा आराधना जरूर कीजिए। जैसे कि मानसिक रूप से भगवान भोलेनाथ का अपने मन में ध्यान करके और सभी चीज़ें आप उन्हें अर्पित कर सकते हैं। मन ही मन, मतलब मानसिक रूप से आप ध्यान करके उनका जलाभिषेक कर सकते हैं और सभी प्रकार से उनकी पूजा आराधना आप मानसिक रूप से भी कर सकते हैं। तो अगर आप यात्रा में भी हैं तब भी आप मानसिक रूप से भगवान शिव के मंत्रों का जप कर सकते हैं और उनकी पूजा कर सकते हैं। और जो भक्त घर में हैं और उनके घर के आसपास कहीं भी शिवालय है, भगवान शिव का मंदिर है, तो आज कम से कम एक बार, मतलब आज तो 24 घंटे ही भगवान शिव की पूजा आराधना होगी, तो आप पूरे दिन में कम से कम एक बार शिवालय जाकर भगवान शिव का जलाभिषेक करके आइए, उनका दर्शन करके आइए और वहाँ पर आप दीपदान अवश्य कीजिए। और अगर बिल्कुल भी मंदिर जाना संभव न हो, घर के आसपास कोई मंदिर ना हो, तो ऐसे में आप अपने घर में भी भगवान शिव की पूजा आराधना कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपके पास भगवान शिव का शिवलिंग है या फिर फोटो है शिव पार्वती की, तो उसकी भी आप पूजा कर सकते हैं। या फिर आप चाहें तो मिट्टी का शिवलिंग बनाकर भी पूजा कर सकते हैं। मतलब महाशिवरात्रि के दिन कम से कम एक बार शिवलिंग का अभिषेक अवश्य करना चाहिए, चाहे आप मिट्टी का शिवलिंग बनाकर करें या फिर मंदिर जाकर करें या फिर घर में अगर आपके शिवलिंग विराजित हैं तब तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है, आप उनकी पूजा भी कर सकते हैं। और अब बात करते हैं शिवलिंग की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए, किन नियमों का पालन करना चाहिए। तो सबसे पहले जान लेते हैं पूजा की सामग्री के बारे में। अब देखिए, कुछ सामग्री जो होती है वो बिल्कुल साधारण होती है जो हम हर पूजा में प्रयोग करते हैं, लेकिन कुछ सामग्री बहुत ज़रूरी होती है जो कि हमें महाशिवरात्रि के दिन ज़रूर प्रयोग करनी चाहिए। तो सामग्री नोट कर लीजिए। सबसे पहले तो गंगा जल चाहिए, क्योंकि गंगा जल भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। और सफ़ेद पुष्प आपको चाहिए, आप चाहें तो आग के पुष्प ले सकते हैं, यानी कि मंदार के पुष्प जो होते हैं सफ़ेद वाले, या फिर जो धतूरे का पुष्प होता है आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा कोई और भी सफ़ेद पुष्प आपको मिल जाए तो उसका प्रयोग भी आप कर सकते हैं। और जैसे कि कई प्रकार के पुष्पों का भी प्रयोग आप कर सकते हैं, जैसे कि पीले गेंदे वाले जो पुष्प होते हैं, पीले कनेर के पुष्प होते हैं, सफ़ेद कनेर का पुष्प होता है, या फिर गुलाब के पुष्प। और अगर आपके पास उपलब्ध हो तो आप कमल के पुष्प का भी प्रयोग कर सकते हैं। भगवान शिव की पूजा में कमल के पुष्प का प्रयोग करने से अत्यंत श्रेष्ठ फल की प्राप्ति होती है। तो अगर आपके पास उपलब्ध हो तो ज़रूर आप कमल के पुष्प का भी प्रयोग कर सकते हैं, नहीं तो जो पुष्प आपको मिल जाए आप उसे ले सकते हैं। कई प्रकार के पत्तों का प्रयोग भगवान शिव की पूजा में किया जाता है, जैसे कि बिल्व पत्र, धतूरे का पत्र, शमी के पत्र और धतूरे का फल भी आप ले सकते हैं। जो कांटे वाला फल होता है वो बहुत आवश्यक होता है।
धतूरे का कांटेदार फल चढ़ाने से जीवन के सभी प्रकार के कष्टों से आपको मुक्ति मिलती है, चाहे आप ऋण से परेशान हो, रोग से परेशान हो या शत्रुओं से परेशान हो, अपने जीवन में किसी भी प्रकार की विघ्न बाधा से परेशान हो तो धतूरे का फल अवश्य चढ़ाना चाहिए। और शमी के पत्ते, शमी के पुष्प, इसके अलावा पान के पत्ते, लौंग, इलायची, सुपारी, भांग, सफ़ेद चंदन, भस्म, रुद्राक्ष, केसर, मौली जो कलावा होता है। और हाँ, महाशिवरात्रि की पूजा में अबीर, गुलाल और इत्र का प्रयोग भी अवश्य ही करना चाहिए और माता पार्वती के लिए सुहाग की सामग्री भी जरूर रखिए। और जलाभिषेक करने के लिए आप पंचामृत का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि आप शुद्ध घी ले सकते हैं, दूध ले सकते हैं कच्चा, दही, शहद और शक्कर, ये पांच चीजें मिलाकर पंचामृत बनता है। आप इनका अलग-अलग भी अभिषेक कर सकते हैं, चाहे तो एक साथ इकट्ठा करके रख लीजिए एक ही पात्र में और एक बार में भी अभिषेक कर सकते हैं। पंचमेवा जो कि आप भगवान शिव को अर्पित करेंगे भोग स्वरूप में, पांच प्रकार के मौसमी फल होते हैं या जो भी फल आपके पास उपलब्ध हो। पांच प्रकार की मिठाइयों का वैसे प्रयोग बताया गया है, लेकिन आपके पास जो भी मिठाई उपलब्ध हो, चाहे वो सफ़ेद मिठाई हो या कोई और मिठाई हो या फिर मिश्री, बताशा, गुड़, जो भी आपके पास उपलब्ध हो, अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार भगवान को भोग लगाने के लिए कुछ न कुछ अवश्य रखिए। इसके अलावा कुछ अन्य भी प्रयोग किए जाते हैं भगवान शिव की पूजा में, जैसे कि गेहूं का प्रयोग किया जाता है। अगर आपकी संतान प्राप्ति में बाधा आती है, बहुत समय हो गया और संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो ऐसे में आप साबुत गेहूं ले सकते हैं या फिर साबुत जौ ले सकते हैं और भगवान शिव को ये एक मुट्ठी पूजा करने के बाद अर्पित करना चाहिए। और हाँ, काले तिल अवश्य रखिए, क्योंकि काले तिल अगर आप जल में मिलाकर अर्पित करते हैं या वैसे भी आप काले तिल अर्पित करते हैं शिवलिंग पर, तो इससे किसी भी प्रकार की परेशानी आपके जीवन में शनि जनित हो या फिर राहु केतु से संबंधित हो तो वो दूर होती है। और अखंडित चावल चाहिए आपको, मतलब जो चावल बिल्कुल भी टूटे हुए ना हो ऐसे चावल चाहिए। हरी मूंग साबुत ले लीजिए, मतलब आप चाहें तो सात प्रकार के अनाज एकत्र करके और ये सातों प्रकार के अनाज भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। ये सभी ग्रहों से संबंधित होते हैं, तो अगर हम अन्न अर्पित करते हैं, ग्रहों से संबंधित कोई भी अन्न अगर आप शिवलिंग पर अर्पित करते हैं महाशिवरात्रि के दिन, तो इससे क्या होता है, सभी प्रकार की ग्रह बाधाओं से आपको मुक्ति मिलती है। अच्छा, चंदन आप कई प्रकार के ले सकते हैं, जैसे कि सफ़ेद चंदन का भी प्रयोग कर सकते हैं, अष्टगंध का भी प्रयोग कर सकते हैं, या फिर पीला चंदन, लाल चंदन, कोई भी चंदन आप प्रयोग कर सकते हैं। पांच प्रकार के अबीर गुलाल भी आप चाहें तो ले सकते हैं। ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है या जो भी चीज़ें आपके पास उपलब्ध हो अपनी उपलब्धता के अनुसार सभी सामग्रियों का प्रयोग आप कर सकते हैं। और अब बात करते हैं पूजा विधि के बारे में। देखिए, अगर आप Shivratri के दिन घर में पूजा कर रहे हैं तब तो आप घर में एक जगह चौकी लगा दीजिए, जहां पर भी आपको भगवान शिव की पूजा आराधना करनी है वहां पर एक चौकी स्थापित कीजिए। उस चौकी पर सफ़ेद रंग का वस्त्र बिछा दीजिए और उसी पर भगवान भोलेनाथ को विराजित कर दीजिए। सपरिवार उन्हें विराजित कीजिए। जैसे कि अगर आपके पास शिवलिंग है तो शिवलिंग के साथ आप गणेश जी की स्थापना कर सकते हैं।
क्योंकि सबसे पहले गणेश जी की पूजा होगी, माता गौरी की पूजा होगी और उसके बाद ही आप शिव की पूजा कर सकते हैं। वैसे तो पूरे परिवार की पूजा करनी चाहिए, जैसे कि कार्तिकेय भगवान, नंदी देवता, ये सभी होने चाहिए। लेकिन अगर आपके पास पूरा परिवार नहीं है शिवलिंग के साथ तो ऐसे में एक सुपारी पर आप कलावा लपेट कर और गणपति बना सकते हैं और माता गौरी आप गोबर से भी बना सकते हैं, चाहे तो हल्दी से भी बना सकते हैं। गाय का गोबर होना चाहिए अगर आप गोबर से बनाते हैं तो, नहीं तो आप पिसी हुई हल्दी ले लीजिए, मतलब हल्दी पाउडर ले लीजिए, उससे ही गौरी माता बनाकर और भगवान शिव के साथ विराजित कर दीजिए। मतलब कम से कम आपके पास भगवान भोलेनाथ के साथ गौरी गणेश अवश्य होने चाहिए जब आप पूजा करते हैं घर में। तो अगर आप मंदिर जाकर कर रहे हैं तो वहाँ पर तो पूरा परिवार ही होता है, और जैसे कि कई मंदिरों में पूरा परिवार भगवान शिव का नहीं होता है, सिर्फ शिवलिंग भी होता है, तब भी इस प्रकार से उस शिवलिंग की स्थापना की गई होती है कि वहाँ पर पूरा परिवार विराजित होता है। मतलब मतलब मंदिर में जो प्राण प्रतिष्ठित शिवलिंग होते हैं उनके अकेले शिवलिंग की पूजा से भी आपको सपरिवार पूजा का फल प्राप्त होता है। लेकिन अगर आप घर में पूजा कर रहे हैं और पूरा परिवार आपके पास नहीं है तो गौरी गणेश अवश्य बना लीजिए। अब आपको सबसे पहले एक शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करना है और एक आपको कलश की स्थापना करनी है। भगवान भोलेनाथ के दाईं तरफ आपको कलश की स्थापना करनी है और भगवान भोलेनाथ के समक्ष आपको एक शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित कर लेना है। देखिए, जब भी हम घर में कोई विशेष पूजा करते हैं तो इसके लिए कलश की स्थापना अत्यंत आवश्यक होती है। कलश मतलब एक पात्र ले लीजिए, उस पात्र में आपको थोड़ा सा गंगा जल डालना है, शुद्ध जल से उसे भर दीजिए और उस पात्र में आप दो लौंग डाल दीजिए, दो हरी इलायची डाल दीजिए, एक सिक्का डाल दीजिए, उसके ऊपर पंच पल्लव रखकर उसी के ऊपर दीपक की स्थापना कर दीजिए, दीप कलश बना दीजिए। तो फिर आपको अलग से दीप प्रज्वलित करने की आवश्यकता नहीं है, जो कलश पर दीपक है वही आपका कर्म साक्षी दीपक होगा। इसके बाद एक पात्र में भगवान शिव को विराजित कीजिए, मतलब शिवलिंग को विराजित कीजिए। उसी में आपको अभिषेक करना है तो पात्र में सबसे पहले एक बिल्व पत्र रख देना चाहिए। जब भी हम भगवान शिव को विराजित करते हैं तो उनके नीचे जो आसन दिया जाता है वो बिल्व पत्र का होता है, या फिर आप चाहें तो अक्षत का आसन भी दे सकते हैं। और इसी प्रकार से गौरी और गणेश को भी आसन दीजिए। इसके बाद अपने दाहिने हाथ में अक्षत, जल और पुष्प और एक सिक्का लेकर संकल्प लीजिए कि आज आप महाशिवरात्रि का व्रत धारण कर रहे हैं या व्रत नहीं कर रहे हैं तो पूजा कर रहे हैं, इस बात का संकल्प लीजिए। संकल्प इस प्रकार से आप ले सकते हैं। पहले अपना नाम बोलिए, गोत्र बोलिए, जिस स्थान पर आप पूजा कर रहे हैं उस स्थान का नाम लीजिए। उसके बाद भगवान शिव को दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करके और भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना कीजिए कि हे भोलेनाथ, आपकी कृपा प्राप्ति के लिए मैं महाशिवरात्रि का व्रत या पूजन कर रहा हूँ। सपरिवार पूजन कर रहे हैं तो सपरिवार संकल्प लीजिए कि आप सपरिवार बैठकर भगवान शिव की पूजा आराधना करेंगे। अपनी मनोकामना अगर आपकी है तो अपनी मनोकामना कह सकते हैं कि आप इस मनोकामना से भगवान शिव की पूजा आराधना कर रहे हैं, या फिर अगर आप निष्काम भाव से सिर्फ भगवान भोलेनाथ की प्रसन्नता के लिए, उनकी कृपा प्राप्ति के लिए पूजा कर रहे हैं तो निष्काम भाव से पूजा कर रहे हैं, इस प्रकार का संकल्प लीजिए। इसके बाद आपके हाथ में जो सामग्री है भगवान भोलेनाथ के चरणों में अर्पित कर दीजिए और इसके बाद आपकी पूजा प्रारंभ हो जाती है। और इसके बाद अगर आपने व्रत रखा है तो व्रत का संकल्प लेने के बाद आपका व्रत भी प्रारंभ हो जाता है। तो विधि विधान से अब आप पूजा करेंगे। सबसे पहले गणेश जी की पूजा की जाती है, तो सबसे पहले भगवान गणेश को जल अर्पित कीजिए, उसके बाद माता गौरी को जल अर्पित कीजिए। और जैसे कि अगर आपके पास भगवान शिव का पूरा परिवार है तो माता गौरी को जल अर्पित करने के बाद नंदी देवता को, उसके बाद कार्तिकेय भगवान को और उसके बाद नाग देवता को और फिर आपको भगवान शिव को जल अर्पित करना है। इसी क्रम से आपको पूजा करनी है। जो भी सामग्री आपके पास है, जिस प्रकार से आपने सबसे पहले गणेश जी को जल अर्पित किया है, उसी प्रकार से बाकी के भी सभी द्रव्य पहले गणेश जी को अर्पित किए जाएंगे, उसके बाद माता गौरी को, फिर नंदी देवता को, फिर स्कंद भगवान को और उसके बाद नाग देवता को और फिर आपको भगवान शिव को अर्पित करनी है। सभी चीजें, जो भी सामग्री आपके पास उपलब्ध है, सभी सामग्री सब पर इसी प्रकार से क्रम पूर्वक अर्पित की जाती हैं। तो पहले जल से अभिषेक कीजिए, उसके बाद जो भी द्रव्य आपके पास उपलब्ध हो उस द्रव्य से अभिषेक कीजिए। फिर उसके बाद आपको शुद्धोदक स्नान कराना होता है, मतलब फिर से आपको जल से अभिषेक करना होता है सभी देवी देवताओं का जो भी आपके पास उपलब्ध हो। उसके बाद सबको वस्त्र अर्पित कीजिए। तो देखिए, आप कलावा में से दो धागे तोड़कर और दो दो धागे सबको अर्पित करने चाहिए, मतलब ऊपर का वस्त्र और नीचे का वस्त्र, इस प्रकार से दो दो वस्त्र अर्पित किया जाता है। तो स्नान और वस्त्र के बाद आप श्रृंगार करेंगे। तो चंदन, मतलब जो भी चंदन आपके पास उपलब्ध है उसी से आप सबसे पहले गणेश जी को और उसके बाद बाकी सभी देवी देवताओं को चंदन अर्पित करेंगे। अबीर, गुलाल, ये सभी चीजें भगवान शिव को और गणेश जी को सबको अर्पित कीजिए। और हाँ, भस्म सिर्फ भगवान शिव को अर्पित किया जाता है और माता पार्वती को और गणेश जी को सिंदूर अवश्य लगाना चाहिए। और हाँ, ध्यान रखिए, रोली, हल्दी और सिंदूर ये चीजें भगवान शिव को नहीं अर्पित की जाती हैं, सिर्फ गौरी और गणेश को अर्पित किया जाता है। और अगर आपके पास अबरक है तो अबरक आप भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं, भस्म भगवान भोलेनाथ को अर्पित कर सकते हैं। इस प्रकार से कुछ चीजें हैं जो सिर्फ भगवान शिव को ही अर्पित की जाती हैं। और हाँ, भगवान गणेश को दूर्वा अवश्य अर्पित कीजिए और भगवान भोलेनाथ को जो भी भांग, धतूरा, बिल्वपत्र इत्यादि जो आपके पास उपलब्ध हो सभी चीजें अर्पित कीजिए। और हाँ, अगर आपके पास सुहाग की सामग्री है तो माता पार्वती को सुहाग की सामग्री अर्पित कीजिए। और इसके बाद धूप दीप अर्पित करें और उसके बाद आपको भोग लगाना होता है। तो भोग में आप कोई भी वस्तु जो आपके पास उपलब्ध हो भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। और भोग जो भी आप अर्पित करेंगे उसके बाद सभी देवी देवता जो भी आपके पास विराजित हैं, जिनकी आप पूजा कर रहे हैं, सबको आप पान के पत्ते पर लौंग, इलायची और सुपारी रखकर अर्पित करेंगे। और हाँ, जब आप पूजा कर रहे हैं, जैसे कि बिल्वपत्र, भांग, धतूरा इत्यादि अर्पित कर रहे हैं, तो उसी समय आपको जो भी पुष्प इत्यादि अर्पित करना है सभी देवी देवताओं को अवश्य अर्पित करना चाहिए। माता पार्वती को लाल पुष्प अवश्य अर्पित कीजिए, मतलब गुलाब का या गुड़हल का जो भी पुष्प आपके पास उपलब्ध हो। अब ऐसा नहीं है कि लाल पुष्प आप भगवान शिव को नहीं अर्पित कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। भगवान शिव की पूजा गुलाब के पुष्पों से करनी चाहिए, इससे घर में खुशहाली आती है।
इसके अलावा पीले कनेर के पुष्प या पीले गेंदे के पुष्प, सफ़ेद पुष्प जो भी आपके पास उपलब्ध हो, भगवान शिव को, गणेश जी को, स्कंद देवता को और नंदी देवता को सबको अर्पित करना चाहिए। और पूजा करते समय आपको किसी न किसी मंत्र का जप अवश्य करते रहना है। चाहे तो आप पंचाक्षरी मंत्र का जप कर सकते हैं या कोई स्तोत्र आपको आता है या कोई दूसरा मंत्र आप जपना चाहते हैं, बिल्कुल जप सकते हैं। लेकिन मौन रहकर पूजा नहीं करनी चाहिए। जब भी आप पूजा करते हैं या पूजा की तैयारी कर रहे हैं तो उस समय भी आपके मंत्र जप चलते रहने चाहिए, चाहे मानसिक रूप से या फिर बोलकर, जैसे भी संभव हो। और इसके अलावा आप चाहें तो मंत्र जप वहां बैठकर, जैसे कि पूजा करने के बाद मंत्र जप कर सकते हैं, कोई सा भी मंत्र जप कर सकते हैं, किसी भी मनोकामना से कर सकते हैं। आज के दिन पंचाक्षर मंत्र का अधिक से अधिक जप करके आप कोई भी मनोकामना कहते हैं तो भगवान भोलेनाथ की कृपा से वो निश्चित ही पूर्ण होती है। तो इस प्रकार से विधि विधान से आप पूजा कर लीजिए। पूजा पूर्ण करने के बाद आप कपूर से भगवान भोलेनाथ की आरती कीजिए। और हाँ, आज सुहागिन महिलाओं को विशेष रूप से ध्यान रखना है, सिंदूर आप ही लगा सकती हैं माता पार्वती को, कोई भी पुरुष माता पार्वती को सिंदूर नहीं लगा सकते हैं। सुहाग की सामग्री आज आपको ही अर्पित करना है, इस बात का ध्यान रखिए। और एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है, आज माता पार्वती को आप सिंदूर जो अर्पित करते हैं, पीला सिंदूर अर्पित कीजिए और माता पार्वती की मांग उसी से आपको रात में अगर पूजा कर रहे हैं तो रात में भी भरनी है, दिन में भी आप उसी सिंदूर से भरिए और उसके बाद वो सिंदूर आप अपने पास संभाल कर रखिए, ताकि जब भी आप कोई भी शुभ दिन आता है, जैसे कि कोई व्रत अगर आप करते हैं, जैसे करवा चौथ का व्रत होता है या फिर आप हरतालिका तीज का व्रत करते हैं या वैसे भी कोई शुभ दिन आता है, आपकी मैरिज एनिवर्सरी आती है, ऐसे दिनों पर अगर आप वो सिंदूर लगाते हैं तो अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। और हाँ, महाशिवरात्रि के दिन भी जब आप पूजा कर रहे हैं माता पार्वती की और उनको सिंदूर लगाते हैं तो माता पार्वती को सिंदूर लगाने के बाद उसी उंगली से अपनी मांग भी अवश्य भरिए। ऐसा आपको जितनी बार भी पूजा करना है, माता पार्वती को सिंदूर लगाते हैं तो हर बार आपको ये कार्य करना है। अब देखिए, अगर आप घर में पूजा कर रहे हैं तब तो इस प्रकार से विधि विधान से आराम से आप पूजा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मंदिर जा रहे हैं तब आपको ध्यान रखना है कि आपके पास इतना समय नहीं होता है कि एक एक चीज़ आप अर्पित कर पाएँ। तो ऐसे में आप एक ही पात्र में सभी सामग्री लेकर, जैसे कि आप पंचामृत बना लीजिए, उसी में कुछ बिल्वपत्र डाल सकते हैं या चाहे तो बिल्वपत्र और शमी के पत्रों की माला बना सकते हैं। ऐसे ही जो आपके पास पुष्प हो तो पुष्पों की माला बना लीजिए। मतलब जितना हो सके आप चीज़ों को व्यवस्थित कर लीजिए जिससे कि आपको पूजा करने में आसानी हो, क्योंकि मंदिर में इतना समय नहीं होता है कि हम एक एक चीज़ अर्पित कर पाएँ। ऐसे में हम सीधे जल चढ़ाते हैं, उसके बाद जो भी हमारे पास द्रव्य होता है उसे अर्पित करते हैं, फिर जल चढ़ाते हैं और फिर उसके बाद से जो भी सामग्री हमारे पास होती है उसे हम जैसे तैसे बस चढ़ा देते हैं, क्योंकि इतनी भीड़ होती है कि समय नहीं मिलता है कि हम एक एक करके चीज़ें अर्पित कर पाएँ। तो ऐसे में प्रयास कीजिए कि बिल्व पत्रों की माला बनाकर या फिर आपके पास पुष्प जो हो उसकी माला बना लीजिए, शमी पत्रों की माला बना लीजिए, इससे आपको बहुत आसानी होगी। जैसे आप 21 बिल्वपत्र अर्पित करना चाहते हैं तो 21 बिल्वपत्र एक एक करके नहीं अर्पित कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सभी बिल्वपत्रों की माला बना लेते हैं तो एक बार में आप चाहे तो 108 बिल्वपत्र भी अर्पित कर सकते हैं।
और अगर आपके पास एक या दो बिल्व पत्र हो तो आप उसी पात्र में, जिस पात्र में आप द्रव्य लेकर जा रहे हैं उसी पात्र में डाल लीजिए, एक बार में ही जल के साथ सारी चीजें अर्पित कर सकते हैं। तो थोड़ा सा अगर आप ध्यान से पूजा करेंगे तो आपकी पूजा पूर्ण भी हो जाएगी और जो भी सामग्री आप अर्पित करना चाहते हैं सभी सामग्रियां अर्पित भी कर पाएंगे। और हाँ, शाम के समय घर के आसपास कोई भी शिवालय हो तो वहां दीपक प्रज्वलित करने अवश्य जाइएगा। मतलब शाम होने के बाद रात्रि में किसी भी समय जाकर आप दीप प्रज्वलित कर सकते हैं। और अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं तो घर के आसपास कोई बिल्व पत्र हो, मतलब बिल्व पत्र का वृक्ष हो, तो बिल्व पत्र के वृक्ष के नीचे भी आप दीपदान कर सकते हैं। आज बहुत श्रेष्ठ दिन है। भगवान शिव की पूजा आप जितना अधिक कर सकते हैं, जितना उनके नाम का स्मरण अधिक कर सकते हैं, उतना ही श्रेष्ठ होगा। और हाँ, जो पूजा की विधि मैंने बताई है इसी विधि से आप चाहें तो रात्रि के चारों पहर में पूजा कर सकते हैं, या फिर जैसे कि निशीत काल में पूजा करना चाहते हैं, सुबह पूजा करना चाहते हैं, किसी भी समय पूजा की विधि यही होती है। लेकिन अगर आप घर में करते हैं तभी इस प्रकार से कर पाएंगे, अगर आप मंदिर जाकर करते हैं तो आप थोड़ा सा ध्यान अवश्य रखिएगा। और अब बात करते हैं चारों पहर के पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में। प्रथम पहर की पूजा सूर्यास्त होने के बाद जैसे कि छह बजकर इक्कीस मिनट से रात्रि नौ बजकर इकतीस मिनट तक प्रथम पहर की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा। द्वितीय पहर की पूजा का मुहूर्त रहेगा रात्रि में नौ बजकर इकतीस मिनट से रात्रि बारह बजकर इकतालीस मिनट तक। तीसरे पहर की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा मध्य रात्रि में बारह बजकर इकतालीस मिनट से ब्रह्म मुहूर्त में तीन बजकर इक्यावन मिनट तक। चौथे पहर की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह तीन बजकर इक्यावन मिनट से सुबह सात बजे तक। तो इसी समय में हमें पूजा आराधना चारों पहर की करनी चाहिए। देखिए, पूरा प्रयास कीजिए कि आप चार पहर की पूजा संपूर्ण कर पाएं। विश्वास रखिए, ये अद्भुत अनुभव होता है। इस समय में अगर आप पूजा एक बार कर लेते हैं, एक भी महाशिवरात्रि पर चारों पहर की पूजा आप संपूर्ण कर लेते हैं, तो आपके मन की कोई भी कामना हो निश्चित ही पूर्ण होती है। मन को बहुत शांति मिलती है, बहुत सुकून मिलता है और बहुत अधिक प्रसन्नता की प्राप्ति होती है। और ये कहीं किसी भी मनोकामना से बढ़कर होता है। और हाँ, चारों पहर की पूजा से जुड़ा अगर आपका कोई भी प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और पूरा प्रयास मैं करूंगी कि चारों पहर की पूजा की विधि आपको करके दिखा पाऊं। अगर मुझे समय मिला तो आज रात्रि में या कल सुबह आपको चार पहर की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए रात्रि में, या फिर निशीत काल की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए, इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। और हाँ, ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।